हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम आपको मीठे पारे बनाना बताएंगे। ये हेल्दी है और बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, इतना हमने मैदा लिया है। मैदा की मात्रा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लीजिएगा। तो यहाँ पर इतना देखिए हमने मैदा लिया है। और जितना मैदा है उसी हिसाब से यहाँ पर हम मीठा होने के लिए चीनी लेंगे। तो चीनी की मात्रा आप अपने हिसाब से हल्की मीठी, ज़्यादा मीठी, जितना आप पसंद करें उस हिसाब से ले लीजिएगा। यहाँ पर ये देखिए हमने इतनी चीनी ली हुई है। अब इसको हम थोड़ा सा पानी डालकर हम इसको चीनी को अच्छे से घोल लेंगे। पानी ज़्यादा नहीं डालना है, उतना ही पानी डालना है जितने में ये हमारा जो आटा है वो हमारा अच्छे से गुथ जाए। अब इसको देखिए हम अच्छे से चीनी को घोल लेते हैं। यहाँ पर जैसे हमने पूरा मैदा लिया है, यहाँ पर आप आधा आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं या इसमें थोड़ी सी सूजी भी डाल सकते हैं। अगर सूजी आप इसमें हल्की सी डालिएगा तो महीन वाली सूजी डालिएगा, महीन ना हो तो आप थोड़ा सा सूजी को पीस लीजिएगा, वो वाली भी डाल दीजिएगा। अब इसको अच्छे से घोल लेते हैं चीनी को।
चीनी अच्छे से घुल गई है। चीनी हमारी साफ़ सुथरा है इसलिए कूड़ा नहीं है। अगर आपके थोड़ा सा कूड़ा हो तो इसको अच्छे से छान लीजिएगा। आप ये देखिए चीनी का जो घोल है वो बढ़िया सा रेडी हो गया है।
अब इसमें हम थोड़ा सा मोवन डालेंगे, यानी घी डालेंगे इसमें, जिससे ये अच्छा सा जो है आटा है वो तैयार हो जाए। तो अब इसमें हम थोड़ा सा घी डालेंगे। घी एक साथ नहीं डालिएगा, थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा आप इसमें। अभी हम थोड़ा डालेंगे, फिर बाद में आवश्यकता अनुसार हम इसमें फिर और डाल देंगे। अभी हमने चार इतने चम्मच डाल दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से हम मिला लेते हैं। घी इसमें थोड़ा थोड़ा करके ही डालिएगा, एक साथ मत डाल दीजिए मत डाल दीजिएगा। आराम से इसको इस तरह से पहले मिला लेते हैं, फिर आवश्यकता अनुसार इसमें हम और घी डाल देंगे। यहाँ पर आप रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घी से क्या है ना, टेस्ट बहुत अच्छा सा आता है, इसलिए हमने घी का इस्तेमाल किया है। अभी इसमें घी कम लग रहा है तो थोड़ा सा इसमें घी हम और डाल देते हैं।
अब इतना घी डालकर इसको मिला लेते हैं। अगर कम पड़ेगा तो फिर हम थोड़ा सा घी बाद में और डाल देंगे। अभी फ़िलहाल हम इसको इतना घी लेकर इसको अच्छे से मिला लेते हैं। घी को हमने इसमें अच्छे से मिला दिया है। अब देखते हैं घी कितना है। ये देखिए अच्छे से पेड़े जो हैं इस तरह से बनने लगते हैं। हल्का सा इसको ऐसे तोड़ेंगे तो थोड़ा थोड़ा सा इसमें बाकी रह जाता है, अच्छे से एकदम बिखरता नहीं है। तो इसमें इतना घी डालिएगा कि ये जब आप इस तरह से करें तो ये आटा जो है आपका यानी मैदा ये बिखरे नहीं इस तरह से। तो इतना आप इसमें घी डालकर इसको अच्छे से मिला लीजिएगा। तो ये देखिए हमारा बढ़िया जो है घी और मैदा आपस में अच्छे से मिल गया है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसका बढ़िया सा आटा तैयार कर लेते हैं। तो ये जो हमने घोल तैयार किया था चीनी वाला, अब इसी से हम थोड़ा थोड़ा सा घोल डालकर इसको अच्छा सा हम इसमें आटा जो है उसका तैयार कर लेंगे। आटा टाइट तैयार कर लीजिएगा, बहुत गीला गीला सा नहीं तैयार करिएगा। जैसा पूड़ियों का टाइट टाइट सा आटा होता है, बस वैसा ही आटा इसका आपको लगाना होगा। तो इसको अब अच्छे से हम गूँथ लेते हैं। थोड़ी देर आटा गूँथने के बाद ये देखिए इस तरह से अब ये दिखने लगा है। तो अब इसको हम क्या करेंगे, आठ से दस मिनट के आसपास इसको हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे और इसको अच्छे से ढककर रख देंगे। थोड़ी देर हो गए हैं तो अब देख लेते हैं आटा कैसा है। काफ़ी टाइट हो गया है तो अब इसको हम थोड़ी देर और मसल लेते हैं। अगर बहुत टाइट हो रहा होगा थोड़ा सा इसमें पानी डालकर आप और गूँथ लीजिएगा। हमारे इसमें पानी सही है। अब इसको हम थोड़ा सा और इसी तरह से मसल लेते हैं। आटा देखिए अच्छे से हमने रेडी कर लिया है। अब इसके हम पीसेस कट करते हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा हम आटा लेंगे, हम एक अच्छी सी लोई बड़ी सी बना लेते हैं। इस तरह से कर लिया। अब इसको हम ऐसे कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा सूखा आटा हम लगाएँगे और इसको अच्छे से अब हम बेल लेंगे।
ये देखिए, इसको हमने इतना मोटा बेल लिया है। आप अपने हिसाब से मोटा पतला कर लीजिएगा। तो यहाँ पर हमने इतना मोटा किया है। अब इसके साइड साइड के हम जो एक्स्ट्रा कॉर्नर दिख रहे हैं वो हम कट कर लेते हैं। कट करके इसको हटा देंगे अभी और बाद में फिर इसको यूज कर लेंगे। ये देखो, इस तरह से करने से क्या रहेगा ना, ये इसकी कटिंग बहुत अच्छे से हो जाती है और सभी पीसेस एकदम इक्वल साइज में कट जाती हैं। ये देखिए, इसको हमने स्क्वायर शेप में कर लिया है। अब अपने मन चाहे साइज में आप इसको कट कर लें। तो यहाँ पर हम इस तरह से पीसेस कर रहे हैं। बराबर साइज में काटिएगा तो लुक भी अच्छा सा आता है। ये देखिए, इस तरह से हमने लंबी लंबी पीसेस अभी की हैं। जो एक्स्ट्रा है वो अभी हम साइड में रख देंगे। अब ये देखिए, इस तरह से है। अब अपने मन चाहे पीसेस में कट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर हम इस तरह की कटिंग जो है वो कर रहे हैं। इस तरह से कट करने से सभी पीसेस जो है वो बराबर शेप में आ जाती हैं। तो इस तरह से हम अपने सब पीसेस रेडी कर लेते हैं। ये देखिए कितना आसान है इस तरह से बनाना और फटाफट बन जाती हैं। ये देखिए सभी पीसेस जो हैं वो हमने इस तरह से अच्छे से कट कर लिया है। अब इनको तलते हैं। यहाँ पर तलने के लिए हमने थोड़ा सा घी लिया हुआ है, तो आप रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। तो घी थोड़ा गर्म हो गया है, ना ही बहुत गर्म रखिएगा घी, ना ही बहुत ठंडा रखिएगा। अब ये देखिए घी गर्म हो गया है तो हम थोड़े-थोड़े पीसेस करके इसमें डाल देते हैं। शुरू में गैस तेज़ रखिएगा, जब हल्का से ऊपर के पक जाए फिर गैस एकदम स्लो कर दीजिएगा। फिर पूरे आप धीमी आंच पर ही इनको अच्छे से पकाइएगा। तो थोड़े-थोड़े करके इनको डालते हैं अच्छे से।
अब गैस हम पूरी धीमी कर देंगे। पूरी धीमी आंच पर ही हम इनको अब अच्छे से हम पकाएंगे, जिससे अंदर तक ये अच्छे से पक जाएं। थोड़ी देर पकाने के बाद ये देखिए बहुत अच्छे से जो है ये पक गए हैं। ये देखिए इस तरह से इनको हम पका लेंगे। अब इनको हम एक अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। अब गैस को हम थोड़ा सा तेज कर देंगे और ये जो बचे हुए हैं इनको भी हम अच्छे से अब पका लेते हैं। ये देखिए बढ़िया से मीठे पारे जो हैं वो बनकर तैयार हो गए हैं। बहुत ही सिंपल विधि से और हमने आपको बनाना बताया है और बहुत ही tasty भी लगते हैं। तो एक बार आप इस तरह से ज़रूर बनाइएगा। तो मिलते हैं एक और अच्छी हेल्दी tasty और इजी recipe के साथ।